हेलो दोस्तों, मैं सचिन अरोड़ा एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Arora Educator के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे। So I hope you all are doing great, आप सब बहुत बढ़िया होंगे। और आज के सेशन में एक बार फिर से हम लोग बात करेंगे एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल के कंप्यूटर के बेस्ट 40 क्वेश्चंस के साथ। और आज है इसका डे 4। डे 1 से लेकर डे 3 तक हम लोग ने बेस्ट क्वेश्चंस पर बात करी। हम लोग ने उन क्वेश्चंस पर बात करी जो कि टीसीएस अपने एग्जाम्स में पूछता है। टीसीएस के लेवल को ध्यान में रखते हुए, एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हुए ये सेशंस आपके चल रहे हैं। बढ़िया तरीके से करिएगा, हर एक कॉन्सेप्ट को कॉपी में नोट डाउन करिएगा और जो क्वेश्चन आप गलत करें उसको भी नोट डाउन जरूर करिएगा। तो चलिए फिर से आज एक बार टेस्ट लेते हैं और देखते हैं कि आउट ऑफ 40 आप कितना स्कोर कर पाते हैं। Have a look guys. साथ ही साथ वो कैंडिडेट्स जो कि एसएससी, सीजीएल, सीएचएसएल या स्टेट लेवल एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और चाहते हैं कंप्यूटर का बेसिक से एडवांस कोर्स मिल जाए, जो कॉन्सेप्ट वाइज यानी theory wise, MCQ wise, topic wise MCQs, topic wise concept, topic wise PDF और टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट, ये सब कुछ आपको मिल जाए तो आप ज्वाइन कर सकते हैं इस कोर्स से, जो कि 55 प्लस आवर्स का वीडियो कोर्स है, 12 मंथ्स वैलिडिटी के साथ में। कैसे ज्वाइन करें? Arora Educator एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा गूगल प्ले स्टोर या आईओएस स्टोर की मदद से, फिर आप इस कोर्स से कनेक्ट कर सकते हैं। किसी भी कंफ्यूजन के रिगार्डिंग कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं, दिए गए नंबर पे WhatsApp भी कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा, जिस पर डायरेक्टली क्लिक करके आप इस कोर्स से एनरोल कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के सेशन। और सबसे पहले बात करेंगे उस क्वेश्चन पर जो कि प्रीवियस सेशन में हमने आपसे पूछा था। Question of the day, decimal equivalent of this particular number is. 6 बार 1 दिया हुआ है और इसका दशमलव समतुल्य क्या होगा ये आपको बताना था। कैसे करेंगे? सबसे पहले दिए गए नंबर को आप लिखेंगे। अगर इस नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो आप क्या करेंगे, 1 2 4 8 16 32 ये इसके नीचे लिखेंगे। यही नंबर्स क्यों हमने इसके नीचे लिखे? क्योंकि 2 की पावर 0 1, 2 की पावर 1 2, 2 की पावर 2 4, 2 की पावर 3 8, 2 की पावर 4 और 2 की पावर 5, इसको ओपन करने पर यही नंबर्स मिलेंगे। अब आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए और प्लस कर दीजिए। मल्टीप्लाई करने पर यही नंबर आएंगे और प्लस करने पर आपको मिल जाएगा that is 63। 32 plus 16 plus 8 plus 4 plus 2 plus 1 that is equals to 63। Yes, तो आप सभी का आंसर जो था वो 63 आया था। वेरी गुड गाइस। आज के सेशन का पहला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर, बताइए। A dash is a small malicious program that run hidden on infected system.
यह एक छोटा दुर्भावनापूर्ण प्रोग्राम है जो संक्रमित सिस्टम पर छिपा हुआ चलता है, इसे क्या बोलते हैं? स्मॉल है, मैलिशियस यानी दूसरों को नुकसान करने वाला प्रोग्राम है, सॉफ्टवेयर है, हिडन फॉर्मेट में गुप्त रूप से चलता है, इन्फेक्ट करता है कंप्यूटर्स को, लैपटॉप्स को, सिस्टम्स को, इसे क्या बोलते हैं? वायरस, ट्रोजन, शेयरवेयर या adware. And the correct answer is Trojan horse. जो छुपकर काम करे, जो हिडन फॉर्मेट में काम करे, that is called Trojan. यानी second is the correct answer. याद रखिएगा, हिडन का मतलब छुप के, और ट्रोजन का नेचर कैसे होता है? अपने आप को बड़ा अच्छा दिखाता है लेकिन होता नहीं है। That pretend to be useful but actually not, that is called Trojan horse. Next, dash work in background and steal sensitive data. Dash पृष्ठभूमि में काम करता है और संवेदनशील डेटा को चुराता है, इसे क्या बोलते हैं? बैकग्राउंड में काम करेगा, चुराएगा आपके सेंसिटिव डेटा को, यानी आपके कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट डेटा को, इसे भी क्या बोलेंगे? ट्रोजन हॉर्स। जो बैकग्राउंड पर काम करे, जो छुपकर काम करे, जो हिडन फॉर्मेट में काम करे, that is called Trojan. Third option Trojan is the correct answer. तो अगर हिडन मिले, बैकग्राउंड मिले, तो इन सभी केसेस में आंसर क्या हो जाएगा? Trojan horse. नेक्स्ट, ट्रोजन से क्वेश्चन जरूर आएंगे, कम से कम आपको एग्जाम में दो, दो से तीन क्वेश्चन मिलते हैं ट्रोजन से ही, तो ये इंपॉर्टेंट है। Trojan do not do one of the following which is that. Do not do का मतलब ट्रोजन क्या नहीं करता है, बताइए। ट्रोजन निम्नलिखित में से कोई एक कार्य नहीं करता, वह क्या है? डिलीटिंग दी डेटा। क्या ट्रोजन हॉर्स डेटा को डिलीट करता है? जी हाँ, है ना, कंप्यूटर में नुकसान पहुंचाता है, डेटा को डिलीट करता है। प्रोटेक्ट करता है डेटा को? जी नहीं, कभी भी ट्रोजन यानी मैलवेयर डेटा को प्रोटेक्ट तो नहीं करेगा। मॉडिफाई करेगा डेटा को, क्या डेटा को चेंज कर देगा? हाँ। क्या कॉपी करेगा डेटा को और किसी दूसरे को दे देगा? हाँ। तो यानी क्या नहीं करता? प्रोटेक्टिंग डेटा, डेटा को प्रोटेक्ट नहीं करता, जबकि डिलीट, मॉडिफाई और कॉपी करने का काम करता है। तो करेक्ट आंसर होगा प्रोटेक्टिंग दी डेटा। समझ में आया बेटा? Very good. Trojan can not, Trojan क्या नहीं कर सकता? Steal the data, self replicate, steal the financial information या स्टील दी लॉगिन क्रेडेंशियल।
क्या ट्रोजन हॉर्स डेटा को स्टील कर सकता है? यस। क्या सेल्फ रेप्लिकेट कर सकता है? क्या अपनी कॉपीज बना सकता है? क्या अपने आप को बार-बार दोहरा सकता है? नहीं, सेल्फ रेप्लिकेट नहीं होता। स्टील दी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, क्या हमारी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को चुरा सकता है? हाँ। स्टील दी लॉगिन क्रेडेंशियल्स, क्या यूजर नेम और पासवर्ड जिसको लॉगिन क्रेडेंशियल्स बोलते हैं, क्या इसको चुरा सकता है? हाँ। लेकिन क्या नहीं कर सकता? सेल्फ रेप्लिकेट नहीं कर सकता। Clear? Next, dash enables a hacker to open a piece of program और application and rebuild it without further feature and capabilities. Rebuild it with further features and capabilities. क्या मतलब है इसका? डैश एक हैकर को प्रोग्राम या एप्लीकेशन का एक टुकड़ा खोलने और इसे अतिरिक्त सुविधाओं और क्षमताओं के साथ फिर से बनाने में सक्षम बनाता है, इसे क्या बोलते हैं? मतलब ये जो हैकर है ये क्या करता है, किसी भी सॉफ्टवेयर को लेता है और उसको ओपन करता है। ओपन करने का मतलब उसके सोर्स कोड को देखने की कोशिश करता है, उसमें बदलाव करने की कोशिश करता है और दोबारा से उसको अलग बदलाव करके फिर उसको क्लोज करके दे देता है। किसी भी सॉफ्टवेयर को पकड़ेगा, उसमें चेंजेस करेगा, उसमें बदलाव करेगा। ऐसे हैकर को क्या बोलते हैं जो ये काम करते हैं? Very important question and the correct answer is reverse engineering. Software पर काम करना इतना आसान तो नहीं होता। ये काम कौन कर पाएगा? इंजीनियर। लेकिन क्या ये सही डायरेक्शन में कर रहे हैं? नहीं, नेगेटिव डायरेक्शन में, गलत राह पर चल रहे हैं। तो इसे क्या बोल दिया जाता है? Reverse engineering. अगर ये सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग होती तो इसमें सॉफ्टवेयर को डेवलप किया जाता, लेकिन यहां पर क्या किया जा रहा है? बने बनाए सॉफ्टवेयर को ओपन करके, उसमें बदलाव करके, उसमें मॉडिफिकेशन करके उसको ऐसा बना दिया जाता है ताकि वो हैकिंग में काम आए। तो आंसर क्या हो जाएगा? That is called reverse engineering. समझ में आ गई बात? Very good. For hacking a database और accessing and manipulating the data, which of the following language the hacker must know? किसी डेटाबेस को हैक करने या डेटा तक पहुंचने और हेरफेर करने के लिए हैकर को निम्नलिखित में से कौन सी भाषा आनी चाहिए? अगर हैकर चाहता है किसी भी डेटाबेस में बदलाव करना तो उसे कौन सी लैंग्वेज आनी चाहिए? एसक्यूएल, एचटीएमएल, सी प्लस प्लस या एफ शार्प? करेक्ट आंसर होगा एसक्यूएल। डेटाबेस पर काम करने के लिए जो लैंग्वेज है वो कौन सी है? स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज यानी SQL.
अगर उसे एसक्यूएल आएगी तभी तो वो डेटाबेस को हैक कर पाएगा, तभी तो वो एसक्यूएल बेस्ड इंजेक्शन बना पाएगा। और डेटाबेस को हैक कैसे करते हैं? एसक्यूएल इंजेक्शन की मदद से, जो कि डेटाबेस में लगाया जाता है और डेटाबेस को पूरी तरीके से हैक कर लिया जाता है। तो आंसर क्या है? SQL structured query language. Next, which of the following is not a type of virus? निम्नलिखित में से कौन सा वायरस का एक प्रकार नहीं है? बूट सेक्टर, पॉलीमॉर्फिक, मल्टीपैराटाइट या ट्रोजन। वायरस का मतलब vital information resource under siege. Virus का प्रकार नहीं है। Trojan horse is not a virus. अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि ट्रोजन रेप्लिकेट नहीं करता। वायरस का नेचर क्या है? रेप्लिकेट होना, अपनी कॉपीज बनाना। तो इसका मतलब कौन सा वायरस नहीं है? ट्रोजन वायरस नहीं है, जबकि बूट सेक्टर वायरस है, पॉलीमॉर्फिक वायरस है, मल्टीपैराटाइट वायरस है। याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Trojan is not a virus because Trojan horse do not replicate themselves, क्योंकि ये अपने आप को रेप्लिकेट नहीं करता, अपनी कॉपीज नहीं बनाता, जबकि वायरस का नेचर क्या है? Replicating in nature. वॉर्म है वो भी रेप्लिकेट करेगा, वायरस है वो भी रेप्लिकेट करेगा, लेकिन ट्रोजन हॉर्स जो कि एक मैलवेयर है, है ना, लेकिन ये रेप्लिकेट नहीं करता, याद रखिएगा। Dash infect the executable as well as the boot sector. Dash निष्पादन योग्य के साथ साथ बूट सेक्टर को भी संक्रमित करता है। अगर क्वेश्चन में सिर्फ इतना लिखा होता कि ऐसा कौन सा वायरस है जो बूट सेक्टर को संक्रमित करता है, जो बूट सेक्टर में प्रवेश करता है, जो बूटिंग होने से रोकता है, तो आंसर हो जाता बूट सेक्टर वायरस। लेकिन ऐसा वायरस जो कि एग्जीक्यूटेबल फाइल्स ईएक्सी यानी सॉफ्टवेयर को संक्रमित करे, सॉफ्टवेयर को चलने से रोके और बूट सेक्टर को भी चलने से रोके, तो आंसर हो जाएगा मल्टीपैराटाइट वायरस। क्या हो जाएगा? मल्टीपैराटाइट वायरस। तो अगर क्वेश्चन में एग्जीक्यूटेबल फाइल और बूट सेक्टर दोनों की बात हो रही होगी तो आंसर मल्टीपैराटाइट होगा। सिर्फ बूट सेक्टर की बात हो रही होगी तो बूट सेक्टर वायरस होगा। पॉलीमॉर्फिक वायरस का मतलब जो अपनी कई सारी कॉपीज क्रिएट करे, मोर देन वन फॉर्म, अलग अलग फॉर्म में एग्जीक्यूट करे, that is called polymorphic virus.
नॉन रेसिडेंट वायरस का मतलब जो रैम में रहता है, जो रैम को डिस्ट्रॉय करता है, जो रैम की फाइल्स को बर्बाद कर देता है, डिलीट कर देता है, खराब कर देता है, लेकिन रैम में रहता नहीं है, खराब करके रैम को छोड़ के चला जाता है, वो है नॉन रेसिडेंट वायरस। ऐसा वायरस जो रैम की फाइल्स को करप्ट करता है और करप्ट करने के बाद रैंडम एक्सेस मेमोरी को छोड़ के चला जाता है, that is called non resident virus. Resident virus कौन सा होता है? जो रैम में रहता है, रैम को खराब करता है और फिर रैम में ही रहता है, यानी रैम को छोड़कर नहीं जाता, वो रेसिडेंट है। और जो रैम की फाइल्स को खराब करता है फिर रैम को छोड़कर चला जाता है, that is called non resident virus. समझ में आया? Very good. Which of the following type of hackers also known as cracker, comma, hack to gain unauthorized access to a system. निम्नलिखित में से किस प्रकार का एक हैकर है जिन्हें क्रैकर्स के नाम से भी जाना जाता है? हैं तो ये हैकर, लेकिन इन्हें क्रैकर भी कहते हैं। किसी सिस्टम में अनधिकृत पहुंच प्राप्त करने के लिए हैक करते हैं। क्रैकर्स को क्या बोलते हैं? Black hat hacker is called cracker. जो ब्लैक हैट हैकर होते हैं, जो इलीगल हैकर होते हैं, जो कंप्यूटर या सिस्टम को डिस्ट्रॉय करने का काम करते हैं, that is called black hat hacker. और इन्हीं को क्रैकर्स भी बोलते हैं, है ना। याद रखिएगा, black hat hacker is called cracker या cracker is also called as black hat hacker. Next, who is popularly known as the father of cyber security? अगर साइबर पर इतने हमले हो रहे हैं, ट्रोजन के थ्रू, रैंसमवेयर के थ्रू, मैलवेयर्स के थ्रू, वायरस के थ्रू, तो क्या सुरक्षा की रिक्वायरमेंट है? यस। तो फादर ऑफ साइबर सिक्योरिटी कौन है? किसने नेटवर्क या पूरे कंप्यूटर को सुरक्षा प्रदान करने का जिम्मा उठाया? साइबर सुरक्षा के जनक के रूप में किसको जाना जाता है? The answer is August Kirchhoff, यानी second is the correct answer. ये हैं अंकल जी जिन्हें फादर ऑफ साइबर सिक्योरिटी के नाम से जानते हैं, August Kirchhoff, father of cyber security, Janak of cyber security, founder of cyber security is known as mister August. Next, Which of the below can be classified as a type of computer threat? Threat का मतलब नुकसान। कंप्यूटर को सबसे बड़ा खतरा किससे है? सोचो, कंप्यूटर को सबसे बड़ा नुकसान अगर कोई पहुंचा सकता है तो वो कौन है? निम्नलिखित में से किसे एक प्रकार का कंप्यूटर खतरे के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? DOS attack, phishing, soliciting, both one and three. Very important question. Threat अगर कभी भी पूछा जाए तो आंसर क्या होगा? DOS attack, denial of service attack. Denial of service attack जिसको डॉस अटैक बोलते हैं, ये क्या है? कंप्यूटर को सबसे ज्यादा खतरा इससे क्यों है? क्यों? क्योंकि डॉस क्या करता है? आपके कंप्यूटर यानी आपके सर्वर पर अटैक करता है। एक सर्वर पर अटैक करेगा और उसको काम करने से बंद कर दे, कर देगा। यह है डॉस अटैक। डीडीओएस क्या होता है? Distributed denial of service. ये कई सारे सर्वर पर हमला करता है, that is called distributed denial of service. एक सर्वर पर हमला करे और उसको चलना बंद कर दे, ऐसा अटैक डॉस अटैक कहलाता है। डीडीओएस का मतलब कई सारे सर्वर पर हमला करे और उसकी वर्किंग को रोक दे, that is called distributed denial of service attack. ये क्या है? कंप्यूटर थ्रेट है। सबसे बड़ा कंप्यूटर को खतरा इसी से है। Next, what is the use of bridge in a network? Network में ब्रिज का क्या उपयोग है? हम लोग जानते हैं नेटवर्किंग पर काम करने वाली कई सारी डिवाइसेस हैं, जैसे bridge, hub, router, modem, gateway, firewall, है ना, और भी बहुत सारी राउटर एंड सो ऑन। तो क्या रहा है, ब्रिज का काम क्या होता है? To control network speed, to separate local area network for different protocols, to connect local area network. Local area network को कनेक्ट करने के लिए ही ब्रिज का यूज किया जाता है, या सिमिलर प्रोटोकॉल के केस में ब्रिज का यूज किया जाता है। तो अगर सिमिलर प्रोटोकॉल होता तो भी ब्रिज हो जाता, या to connect local area network की बात करें तो भी आंसर क्या होगा? ब्रिज। यानी fourth is the correct answer. For different protocol, अलग अलग प्रोटोकॉल्स, अलग अलग नेटवर्क, अलग अलग टोपोलॉजीज, अलग अलग प्रोटोकॉल पर कौन काम करता है? Gateway. Similar protocol, similar network, similar topology, similar protocols पर काम कौन करता है? Bridge. Yes, very good. Which generation of computer saw the widespread use of graphical user interface? किस पीढ़ी के कंप्यूटर में ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, जिसे जीयूआई बोला जाता है, का व्यापक उपयोग देखा गया? बताइए। GUI, graphical user interface, Windows operating system कैसा है? जीयूआई। डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम कैसा है? सीयूआई।
तो GUI किस जनरेशन में आया? फोर्थ जनरेशन में। The GUI was first developed at Xerox PARC Research Center by Alan Kay. GUI के बारे में अगर बात करें तो GUI का मतलब क्या होता है? User friendly, graphical user interface, clicks पर काम हो जाए GUI है। GUI को किसने डेवलप किया? जिस रिसर्च सेंटर ने डेवलप किया उसका नाम क्या है? Xerox Parc, Palo Alto Research Center. और किसके द्वारा डेवलप किया गया? एलन के। पर्सन कौन थे? एलन के। और जो रिसर्च सेंटर था उसका नाम क्या था? जीरोक्स पारसी। किस जनरेशन में आया? Fourth generation. Very important. Next, with a paid account of Gmail, user can send up to dash emails per 24 hours period. Gmail के सशुल्क खाते के साथ उपयोगकर्ता प्रति 24 घंटे की अवधि में कितने ईमेल भेज सकता है? बताइए। हम लोग जो जीमेल यूज करते हैं वो तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, है ना? जो आप लोग यूज करते हैं जीमेल वो तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसे नहीं दिए आपने। अगर पैसे नहीं दिए फ्री ऑफ कॉस्ट के केस में कितने मेल आप सेंड कर सकते हैं 24 आवर्स पीरियड में? 500। लेकिन अगर पेड अकाउंट की बात करें तो ये चार गुना हो जाते हैं, that is 2000। अगर जीमेल का पेड अकाउंट की बात करें तो paid Gmail called Google Workspace, इसे क्या बोलते हैं? गूगल वर्क स्पेस बोलते हैं। और अगर आप जीमेल को पेड करके अगर उस पर काम करेंगे तो 24 घंटे में कितने मेल्स आप सेंड कर पाएंगे? 2000। लेकिन अगर फ्री अकाउंट का यूज करते हैं तो एक दिन यानी 24 घंटे में कितने मेल्स आप भेज पाएंगे? तो आंसर है 500 मेल्स पर 24 आवर्स पीरियड। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। Total number of rows and columns on a worksheet in MS Excel 365 is. MS Excel 365 में एक वर्कशीट पर पंक्तियों और स्तंभों की कुल संख्या कितनी है? एक्सेल 365 की बात करें तो रोज टोटल कितनी होती हैं? Ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six rows. और कॉलम्स कितने होते हैं? 16,384 कॉलम्स, यानी second is the right answer. तो एम एस एक्सेल 365 या लेटेस्ट वर्जन के केस में रोज आपकी कितनी होंगी? Ten lakh forty eight thousand five seventy six और कॉलम्स कितने होंगे? 16,384। Next, Microsoft launch Office 365 in which year? Microsoft ने ऑफिस 365 किस वर्ष में लॉन्च किया? बताइए, ऑफिस 365 कब लॉन्च किया गया? 2011 में। Very good, 2011, that is the correct answer. 28 जून 2011 को ऑफिस 365 लॉन्च किया गया, जो इस समय का सब्सक्रिप्शन बेस्ड लेटेस्ट वर्जन भी बन चुका है, है ना। क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट ने क्या कहा कि अब 2021 के बाद कोई भी वर्जन नहीं आएगा, जितनी भी अपडेशन होंगी वो ऑफिस 365, जिसे माइक्रोसॉफ्ट 365 भी बोलते हैं, है ना, इसी में की जाएगी। Very good. Next, what is the minimum and maximum font size available in drop down in MS PowerPoint 365? MS PowerPoint 365 में ड्रॉप डाउन में उपलब्ध न्यूनतम और अधिकतम फॉन्ट आकार क्या है? बताइए। पावर पॉइंट में जो मिनिमम फॉन्ट साइज है वो 8 है और मैक्सिमम की बात करें ड्रॉप डाउन में तो 96 है। आइए देखते हैं, पावर पॉइंट ओपन करिए और ये जो आपका फॉन्ट वाला बॉक्स गिवन होता है जिसे ड्रॉप डाउन बोला जाता है, इस पर क्लिक करिए तो सबसे ऊपर आपको 8 दिखेगा और सबसे नीचे आपको 96 दिखेगा। यही एमएस वर्ड में अगर आप ओपन करेंगे तो सबसे ऊपर 8 दिखेगा और सबसे नीचे 72 दिखेगा। लेकिन पावर पॉइंट के केस में सबसे ऊपर 8 और सबसे नीचे 96, यानी second is the correct answer. Next question number 18 बताइए, dash is a type of ROM whose capacity are programmed by the integrated circuit manufacturer. Dash एक प्रकार की रीड ओनली मेमोरी है जिसकी क्षमता एकीकृत सर्किट यानी इंटीग्रेटेड सर्किट निर्माता द्वारा प्रोग्राम की जाती है। बताइए, ये एक रोम का प्रकार है। रोम कितने प्रकार की होती है? रोम की बात करें, P ROM, programmable ROM, EP ROM, erasable programmable read only memory, EEP ROM, electrically erasable programmable read only memory, और मास्क रोम जिसे एम रोम भी बोलते हैं। तो ऐसी कौन सी रोम है जिसमें इंटीग्रेटेड सर्किट को बनाया जाता है मैन्युफैक्चरर के द्वारा? Answer is called M ROM, mask ROM, यानी fourth is the correct answer. ये एम रोम क्या होती है, मास्क रोम क्या होती है? जिसे ऑर्डर देकर बनाया जाए that is called mask ROM, जिसे एम्बेड करवाया जाए एक बार अगर आपने ऑर्डर दे दिया तो इसमें कोई बदलाव नहीं हो सकता। ये इसका डीमेरिट भी है कि अगर एक बार ये बन गई फिर इसमें कोई मॉडिफिकेशन नहीं हो सकता, कोई बदलाव नहीं हो सकता, क्योंकि ऑर्डर देकर बनवाया गया था एमरोम। अगर रोम के साथ में इंटीग्रेटेड सर्किट मिल जाए तो हमेशा आंसर क्या होगा? मास्क रोम, जो कि काफी बार पूछा जाता है। Next, in dash you can see a list of recipient and that's not the case with. Dash में आप प्राप्तकर्ताओं की सूची देख सकते हैं और डैश के साथ ऐसा नहीं हो सकता। बताइए, ईमेल के केस में किसमें आप रेसिपिएंट की लिस्ट को देख सकते हैं कि किस किस ने मेल भेजा, और किस केस में यह पॉसिबल नहीं है। सीसी कार्बन कॉपी के केस में आप लिस्ट ऑफ रेसिपिएंट को देख पाएंगे, लेकिन बीसीसी के केस में आप नहीं देख पाएंगे, ब्लाइंड कार्बन कॉपी है। तो CC in Gmail, CC means carbon copy, जिसमें आप ये देख पाएंगे कि आपको मेल किस किस ने भेजा या किस किस को सेम मेल गया। लेकिन बीसीसी में आप ये बात नहीं देख पाएंगे कि ये मेल और किस किस को भेजा गया है, यानी ब्लाइंड कार्बन कॉपी है। Next, in MS Excel 2021 press dash key to enter new line within a cell. बताइए, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2021 में सेल के भीतर नई लाइन दर्ज करने के लिए कौन सी कुंजी को दबाएंगे? एंटर करने के लिए एक्सेल में अगर सेल में अगर आपको एंटर करना है तो क्या करेंगे? ऑल्ट प्लस एंटर दबाएंगे। देखिए एमएस एक्सेल में हमने क्या लिखा हुआ है? Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneNote, अलग अलग लाइन में। सेल में अलग अलग लाइन कैसे आएगी? जब ऑल्ट के साथ में एंटर दबाएंगे, क्योंकि सिर्फ एंटर अगर दबाएंगे तो अगली सेल पर पहुंच जाएंगे, और एक ही सेल में अगर आपको अलग अलग लाइन में लिखना है तो कैसे करेंगे? Alt plus enter. Very good. Which shortcut key is used in MS Excel 365 to enter the current time? MS Excel 365 में वर्तमान समय दर्ज करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? वर्तमान समय की बात हो रही है। एक्सेल में अगर करंट टाइम आपको इंसर्ट करना है तो क्या करेंगे? Control shift colon, control shift और कॉलन दबाएंगे तो करंट टाइम इंसर्ट हो जाएगा। जो भी तुरंत टाइम होगा, जो भी करंट का टाइम होगा वो इंसर्ट हो जाएगा। कैसे? कंट्रोल शिफ्ट और कॉलन की मदद से।
तो करंट डेट कैसे इंसर्ट करेंगे एक्सेल में? Which shortcut key is used in MS Excel 365 to enter the current date? MS Excel 365 में वर्तमान दिनांक दर्ज करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाएगा? Very good, control plus semicolon. Control के साथ सेमी कॉलन प्रेस करेंगे तो करंट डेट आपकी एंटर हो जाएगी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। इसका मतलब टाइम अगर आएगा तो कंट्रोल शिफ्ट और कॉलन, अगर डेट पूछा जाएगा तो कंट्रोल के साथ में semicolon. Next, the input hexadecimal representation of 1110 is, triple one zero का इनपुट हेक्साडेसिमल प्रतिनिधित्व क्या होगा? ये बाइनरी नंबर है और इसको अगर हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे करेंगे? पहले बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, जो आएगा वो हेक्साडेसिमल में ही उसको रिप्रेजेंट करना होगा, है ना, सिर्फ इतना ही डिफरेंस है। बताइए आंसर क्या होगा? वेरी गुड, सबसे पहला काम जो नंबर गिवन है उसको लिखेंगे, फिर वन टू फोर एट राइट से लेफ्ट हैंड साइड की तरफ, अब दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे और जो आएगा उसको प्लस कर देंगे, यानी वन जीरो ज़ा जीरो, टू वन ज़ा टू, फोर वन ज़ा फोर, एट वन ज़ा एट, इसको आपस में प्लस कर देंगे। एट फोर और टू क्या आ जाएगा फोर्टीन, और हेक्साडेसिमल में फोर्टीन का मतलब क्या होता है? ई, क्योंकि हेक्साडेसिमल में टेन को बोला जाता है ए, इलेवन को बोला जाता है बी, ट्वेल्व को बोला जाता है सी, तो इसी प्रकार ई को क्या बोला जाएगा? फोर्टीन। समझ में आया? यानी हेक्साडेसिमल की अगर बात करें तो इसमें जो नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, जो डिजिट्स होती हैं वो क्या होती हैं, जीरो से लेकर नाइन और ए से लेकर एफ। हेक्साडेसिमल का मतलब बेस सिक्सटीन, रेंज जीरो से लेकर फिफ्टीन, जहां जीरो टू नाइन और ए टू एफ होगा। Very good. Next, batch processing was mainly used in this computer generation. इस पीढ़ी में मुख्य रूप से बैच प्रोसेसिंग का उपयोग किया गया। बैच प्रोसेसिंग का मतलब एक एक करके काम करना, बैचेस में काम को करना, धीरे धीरे काम को करना बैच प्रोसेसिंग है। और ये किस जनरेशन का पार्ट है? First generation. फर्स्ट जनरेशन में क्या आया? वैक्यूम ट्यूब्स, और फर्स्ट जनरेशन में ही क्या आया? बैच प्रोसेसिंग, यानी first is the correct answer. याद रखना ये इंपॉर्टेंट है, बैच प्रोसेसिंग किस जनरेशन का पार्ट है? फर्स्ट जनरेशन का। Next, In this generation time sharing, real time, networking, distributed operating system was used. ऐसी कौन सी कंप्यूटर पीढ़ी है यानी जनरेशन है जिसमें time sharing, real time, network, distributed operating system का उपयोग किया गया? फोर्थ जनरेशन। टाइम अगर आ गया, time sharing, real time, networking, distributed operating system, तो आंसर क्या होगा? Fourth generation. कैसे याद रखें? चार बज गए, पार्टी अभी बाकी है, तो यानी चार बज गए। किसके साथ में हम इसका यूज करते हैं? टाइम का। बज गए कितने? चार, यानी fourth generation is equally proportional to time, है ना, ऐसे याद रख सकते हैं। तो in this generation time sharing, real time, networking, fourth generation. और फोर्थ जनरेशन में आपका माइक्रो प्रोसेसर भी आया है, है ना, ये भी याद रखिएगा कि माइक्रो प्रोसेसर किस जनरेशन का पार्ट है? फोर्थ जनरेशन का। Yes, what is the shortcut key to format cell in Excel? Excel में सेल्स को फॉर्मेट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग होगा? बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन। तो एक्सेल में सेल को फॉर्मेट करने के लिए कंट्रोल के साथ में वन प्रेस करेंगे, यानी control plus one is the correct answer. जैसे ही कंट्रोल वन प्रेस करेंगे एक्सेल में क्या होगा? फॉर्मेट सेल का बॉक्स ओपन हो जाएगा। फिर आप general, number, currency, accounting, date, time, percentage, इन सब में कन्वर्ट कर पाएंगे अपने according. Very simple. Dash is an expert group that handles computer security incident. Dash एक विशेषज्ञ समूह है जो कंप्यूटर सुरक्षा घटनाओं को संभालता है, इसे क्या बोलते हैं बताइए? जो कंप्यूटर को सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, ऐसा कोई ग्रुप बनाया गया है एक्सपर्ट्स का कि अगर कहीं पर भी कोई सुरक्षा देने की रिक्वायरमेंट हो तो ये ग्रुप उसको प्रोवाइड कर पाए। इसे क्या बोलते हैं? CERT, computer emergency response team, that is called search. CERT, C E R T, computer emergency response team. इसका काम क्या है? अगर कहीं पर भी कोई मैलवेयर अटैक होता है, कोई ट्रोजन अटैक होता है, कोई रैंसमवेयर अटैक होता है, तो सबसे पहले जो सूचना दी जाती है वो किसको दी जाती है? इस टीम को। और यही हमें सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करती है, computer emergency response team, CERT. Next, dash protocol is better suited for configuration where email need to be accessed only from a single device. Dash एक प्रोटोकॉल है जो उन कॉन्फ़िगरेशंस के लिए बेहतर अनुकूल है जहां ईमेल को केवल एक डिवाइस से एक्सेस करने की आवश्यकता है, सिंगल डिवाइस।
क्या हम ईमेल को एक ही डिवाइस से एक्सेस करते हैं? नहीं, हम तो मोबाइल से भी कर सकते हैं, लैपटॉप से भी कर सकते हैं, स्मार्टफोन से भी कर सकते हैं, टैबलेट से भी कर सकते हैं, बस वो अकाउंट लॉगिन होना चाहिए। लेकिन क्या ऐसा भी है कि सिर्फ डिवाइस बेस्ड हो? हाँ, अगर हम यूज कर रहे हैं एमएस आउटलुक का या थंडरबर्ड का या एप्पल मेल का, तो इसमें आपको मेल का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना होगा, डिवाइस पर चलाना होगा। यानी आंसर क्या हो जाएगा? POP three, post office protocol version three. अगर क्वेश्चन में दिया होता मल्टीपल डिवाइसेस, ईमेल को आप कई सारी डिवाइसेस से एक्सेस कर सकते हैं, तो आंसर क्या होता? IMAP, internet message access protocol. एक डिवाइस से मेल को एक्सेस कर सकते हैं, तो आंसर क्या होगा? पीओपी थ्री, क्योंकि यहां पर बात हो रही है ईमेल क्लाइंट की, और ईमेल क्लाइंट में जो प्रोटोकॉल काम करती है वो कौन सी है? POP three, post office protocol version three, जो एक डिवाइस पर ही काम करेगी। Next, the operating system used to operate the mobile phone is called. बताइए, वो ऑपरेटिंग सिस्टम जो आपके मोबाइल फोन, जो आपके स्मार्टफोन पे काम करता है, उसे क्या बोलते हैं? Smart card operating system, embedded operating system, multi user, all of these, या आता है बताएंगे नहीं। वेरी गुड। मोबाइल फोन के केस में जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कौन सा है? Embedded operating system. Embedded का मतलब जो स्पेसिफिकली उसी के लिए बनाया गया, जैसे कार में चलने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम एम्बेडेड है जो कार के लिए बनाया गया। वॉशिंग मशीन में चलने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम एम्बेडेड है जो वॉशिंग मशीन के लिए बनाया गया। स्मार्टफोन्स के लिए अलग ऑपरेटिंग सिस्टम काम करता है, जैसे एंड्रॉइड जो उसके लिए बनाया गया। तो ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम जो कस्टमाइज किए जाते हैं, that is called embedded operating system. Next, to connect network of similar protocol which of the following are used. अभी बताया था, समान प्रोटोकॉल के नेटवर्क को जोड़ने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाएगा? Similar protocol, similar network, similar topologies, similar के फॉर्मेट में कुछ भी पूछे, सिमिलर नेटवर्क, आंसर क्या होगा? ब्रिज, लगा दो आंसर। लेकिन अगर ऑप्शन में ब्रिज नहीं है तो राउटर होगा। सिमिलर के केस में अगर ब्रिज मिले तो बल्ले बल्ले, नहीं है तो फिर राउटर। लेकिन डिसिमिलर होता, डिफरेंट होता तो गेटवे हो जाता। Next, In the formula which symbol specify the fixed column और rows in MS Excel 365। Excel में सिंबल से क्वेश्चन जरूर आते हैं कि ये सिंबल एक्सेल में क्या डिनोट कर रहा है। तो कह रहा है ऐसा कौन सा सिंबल है जो फिक्स करता है कॉलम्स को, रोज को। जो रोज एंड कॉलम्स को फिक्स करता है मतलब लॉक कर देता है, ताला लगा देता है, ऐसे सिंबल को क्या बोलते हैं? सूत्र में कौन सा प्रतीक एमएस एक्सेल 365 में निश्चित कॉलम या पंक्ति को निर्दिष्ट करता है? यानी बात हो रही है सेल रेफरेंसिंग की, और सेल रेफरेंसिंग का मतलब रो या कॉलम को लॉक करना या दोनों को लॉक करना, और वहां पर किस सिंबल का यूज होता है? वेरी गुड, डॉलर का। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? डॉलर। याद आया ना? तीन तरीके के सेल रेफरेंसिंग मैंने आपको बताई थी, जय श्री राम, रिलेटिव, एब्सोल्यूट और मिक्स्ड। याद आया? राम मतलब रिलेटिव, एब्सोल्यूट और मिक्स्ड। अब जरा एक्सेल के सिंबल्स को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यहां से क्वेश्चन तो आना ही आना है, कंफर्म है। इक्वल्स टू, किसी भी फॉर्मूला और फंक्शन को बिगिन करने से पहले, शुरू करने से पहले किसका यूज होगा? इक्वल्स टू का। एस्ट्रिक और क्वेश्चन मार्क का इस्तेमाल क्यों करते हैं? वाइल्ड कार्ड के लिए, सर्च करने के लिए स्पेशल कैरेक्टर्स को, एस्ट्रिक या क्वेश्चन मार्क। कॉन्कैटिनेट जोड़ने के लिए किसका यूज होगा? एम्परसेंड का। सेल रेफरेंसिंग के लिए डॉलर का। सेल रेंज को दिखाने के लिए कॉलन का। कोई एरर आ गई है सेल में, इसको कैसे दिखाएंगे? हैश। एरे को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? करली ब्रैकेट्स। ये सात तरीके के एक्सेल के सिंबल हैं जहां से क्वेश्चन जरूर बनेगा, कंफर्म है 100%। फॉर्मूला या फंक्शन किससे बिगिन होता है? इक्वल्स टू से। वाइल्ड कार्ड यानी सर्च करने के लिए स्पेशल कैरेक्टर्स को किसका यूज होगा? एस्ट्रिक क्वेश्चन मार्क। कॉन्कैटिनेट जोड़ने के लिए किसका यूज होगा? एम्परसेंड एंड सिंबल का। सेल रेफरेंसिंग के लिए किसका यूज होगा? डॉलर का भी बताया। सेल रेंज के लिए कि किस सेल से लेकर किस सेल की बात हो रही है, कॉलन। कोई एरर आ गई, हैश। एरे के केस में करली ब्रैकेट का यूज होगा। Very very important one, exam में आ जाए तो thank you बोल दीजिएगा। Next, which of the following network device has the slowest type of connection? आएगा ही आएगा ये क्वेश्चन, कंफर्म है, वेरी इंपॉर्टेंट। निम्नलिखित में से किस नेटवर्क डिवाइस में सबसे धीमे प्रकार के कनेक्शन है? बताओ, सबसे धीमा कनेक्शन किसको बोलेंगे? अच्छा, सबसे तेज किसको बोलते हैं?
नेटवर्किंग यानी इंटरनेट पर सबसे तेज कनेक्शन क्या बोलते हैं? ब्रॉडबैंड। और ब्रॉडबैंड का मतलब डीएसएल, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, ये ब्रॉडबैंड है। स्लोएस्ट कौन सा कनेक्शन होगा? टेलीफोन लाइन कनेक्शंस, जिसमें मॉडम का इस्तेमाल होता है, जिसे डायल अप मॉडम्स के नाम से भी जानते हैं। तो करेक्ट आंसर होगा डायल अप मॉडम या dial up connections, which are called slowest type of connection. और फास्टेस्ट कौन सा होगा? ब्रॉडबैंड या DSL connection, digital subscriber line या broadband. Next, dash is the art of manipulating, influencing और deceiving you in order to gain control over your computer system. Dash आपके कंप्यूटर सिस्टम पर नियंत्रण पाने के लिए आपको हेर फेर करने, प्रभावित करने या धोखा देने की एक कला है। कई बार आपके पास में ऐसे मैसेजेस आते हैं कि जल्दी से इस लिंक पर क्लिक करिए वरना ये एक्सपायर हो जाएगा, जल्दी से इस फॉर्म को फिल करिए वरना आपका अकाउंट बंद हो जाएगा। ऐसे करके वो क्या करना चाहते हैं? आपके अकाउंट को हैक करना चाहते हैं, आपके कंप्यूटर को एक्सेस करना चाहते हैं। और इस तरीके की आर्ट को, इस तरीके की कला को क्या बोला जाता है? Social engineering. इंजीनियरिंग है ये, है ना, एक कला है, that is called social engineering, जहां पर आपको धोखा देकर, आपके हेर फेर करके, प्रभावित करके, किसी भी तरीके से डरा के आपके एक्सेस ले ले कंप्यूटर का या किसी भी अकाउंट का, that is called social engineering. Very important question. Next, minimum number of rows and columns in MS Word document is. MS Word में, एमएस वर्ड दस्तावेज में पंक्तियों और स्तंभों की न्यूनतम संख्या कितनी है? One, one rows one column, यानी first is the correct answer. Minimum कितनी रोज और कितनी कॉलम्स हो सकती हैं? एक, कम से कम एक तो होगी ना, तो मिनिमम रोज कितनी होगी? वन, मिनिमम कॉलम्स कितने होंगे? One. First is the correct answer. Next, this address does not alter और चेंज। कंप्यूटर का ये एड्रेस बदला नहीं जा सकता, चेंज नहीं किया जा सकता, मॉडिफाई नहीं किया जा सकता। With the passing time in computer networking, networking के केस में, कंप्यूटर नेटवर्किंग में यह पता, यह एड्रेस गुजरते समय के साथ नहीं बदलता। कितने तरीके के एड्रेस होते हैं? तीन तरीके के, IPv4, IPv6 और मैक एड्रेस। क्या आईपी एड्रेस को बदल सकते हैं? हाँ, लोकेशन वाइज, डेमोग्राफी वाइज बदल सकते हैं, लेकिन क्या मैक एड्रेस को बदला जा सकता है? जी नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा? MAC address. Media access control address, which is also called as physical address of the computer.
मैक एड्रेस जिसकी फुल फॉर्म क्या है? मीडिया एक्सेस कंट्रोल एड्रेस। कितने बिट का होता है? 48 बिट का, है ना। आप जानते हैं कहां लिखा होता है? एनआईसी कार्ड के ऊपर। किस फॉर्मेट में होता है? हेक्साडेसिमल फॉर्मेट में। कितने डिजिट्स का होता है? 12 डिजिट का, जो 6 6 में डिवाइड होगा, है ना। यही तो है आपका MAC address. Yes, data link layer पर काम करता है, फ्रेम्स के फॉर्मेट में डेटा को फॉरवर्ड करेगा मैक एड्रेस। याद आ गया? तो MAC address are physically attach to a hardware device. ये एनआईसी कार्ड के ऊपर होता है और हार्डवेयर डिवाइस पर अटैच किया जाता है। क्या बदला जा सकता है मैक एड्रेस? हाँ, बदला तो जा सकता है। अगर एनआईसी कार्ड को बदल दें तो मैक एड्रेस को बदल दिया जाएगा, क्योंकि एनआईसी कार्ड के ऊपर लिखा होता है। लेकिन हम ये मान के चलते हैं कि ऐसा कोई नहीं करेगा। बदल सकते हैं, लेकिन हम ये मान के चलते हैं कि एनआईसी कार्ड को कोई बदलेगा नहीं। ठीक, तो not alter और चेंज के केस में आंसर क्या होगा? मैक। चेंज और ऑल्टर के केस में आंसर क्या होगा? कि चेंज हो सकता है, IP address. Which one hold data and instructions? बताइए कौन सा डेटा और निर्देश रखता है? हार्ड डिस्क, बायोस, रैम या रोम। डेटा और इंस्ट्रक्शंस जहां स्टोर होते हैं that is called RAM, random access memory, क्योंकि ये टेम्परेरी स्टोर किए जाते हैं डेटा को, इंस्ट्रक्शन को। तो आंसर क्या होगा? That is called RAM, random access memory, है ना। या फिर इसको सेमीकंडक्टर मेमोरी भी बोलते हैं। RAM and ROM both are called semiconductor memory. RAM कितने तरीके की होती है? दो तरीके की, स्टैटिक और dynamic. Static RAM cache memory को बनाने के लिए, डायनेमिक रैम हमारे कंप्यूटर्स में यूज होती है। क्या डायनेमिक रैम फर्दर क्लासीफाई है? हाँ, किसमें? S D RAM, D D R के फॉर्मेट में, double data rate, synchronous dynamic RAM, S D RAM. समझ में आया? Very good. Parallel port is called, कह रहे कंप्यूटर में पैरेलल पोर्ट को क्या कहा जाता है? हम लोग जानते हैं कि पैरेलल पोर्ट का यूज करते हैं प्रिंटर के केस में, प्रिंटर हो या स्कैनर, है ना, पैरेलल पोर्ट का यूज किया जाता है। माउस और कीबोर्ड के केस में कैसा पोर्ट यूज होगा? Serial port. तो पैरेलल पोर्ट को किस नाम से जानते हैं? Female connector. Where serial port is called male connector. Parallel port को क्या बोलते हैं? Female connector. Next, what is the by default paper size in MS Word document? MS Word दस्तावेज में डिफॉल्ट रूप से कागज का आकार क्या है? बताओ। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, आता जरूर है ये एमएस वर्ड से।
बिल्कुल सही। एमएस वर्ड में जो डिफॉल्ट पेपर का साइज है वो कितना है? लेटर। एमएस वर्ड में जो पेपर के साइजेस हैं वो कितने हैं? दस। Letter, tabloid, legal, statement, executive, A three, A four, A five, B four, B five. इनमें से बाय डिफॉल्ट पेपर का साइज कौन सा है? लेटर। कई बार यह भी क्वेश्चन आता है कि इनमें से पेपर का साइज कौन सा नहीं है, तो ये दस नाम याद रखिएगा, ये पेपर के साइज हैं और डिफॉल्ट कौन सा है? Letter. Next, dash need human action to replicate and dash does not need human action to replicate. बताइए, डैश को दोहराने के लिए मानवीय क्रिया की आवश्यकता है और डैश को दोहराने के लिए मानवीय क्रिया की आवश्यकता नहीं होती। क्या बोलेंगे इसको? <coughs> सोच के बोलना, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। किसमें ह्यूमन की आवश्यकता है? रेप्लिकेट आपका वायरस भी होगा, वॉर्म भी होगा, वॉर्म भी होगा, वायरस भी होगा। और रेप्लिकेट जो नहीं होता वो कौन सा है? Trojan horse. Human action की रिक्वायरमेंट होगी वायरस के केस में और ह्यूमन एक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं होगी वॉर्म के केस में। तो करेक्ट आंसर हो गया first option, virus comma worm. Virus कब एक्टिवेट होगा? जब इंसान किसी भी फोल्डर पर, किसी भी फाइल पे क्लिक करेगा, जब उसकी इन्वॉल्वमेंट होगी। वॉर्म सेल्फ रेप्लिकेट करता है बिना ह्यूमन इंटरेक्शन के, बिना ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट के, अपने आप स्वतंत्र रूप से काम करेगा। That is called worm. Write once read many. Very good. Next, the dash is an example of simplex device. Dash एक सिंप्लेक्स डिवाइस का उदाहरण है। सिंप्लेक्स डिवाइस का मतलब एक ही डायरेक्शन में डेटा का जाना सिंप्लेक्स है। यूनी डायरेक्शन, लोट के नहीं आएगा। अगर लोट के आ गया तो हाफ डुप्लेक्स भी हो सकता है और फुल डुप्लेक्स भी, क्योंकि हाफ डुप्लेक्स अलग अलग टाइम पर काम करता है और फुल डुप्लेक्स रियल टाइम पर काम करता है, है ना। तुरंत रिस्पॉन्स तुरंत आएगा, फुल डुप्लेक्स हो जाएगा। तो सिंप्लेक्स डिवाइस क्या होगी? रिपीटर, वॉकी टॉकी, कीबोर्ड या टेलीफोन। कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर, ये सब आपकी क्या है? सिंप्लेक्स डिवाइस है। तो आंसर हो गया keyboard is the right answer. Keyboard हो, मॉनिटर हो, माउस है, ये सब एक ही डायरेक्शन पर काम करते हैं, सेंड करते हैं सिर्फ, है ना, रिसीव नहीं करते। That is why it is called simplex device. Very good.
तो 40 में से आपने कितना स्कोर किया ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये रहा। What cable connect hard disk drive यानी एचडीडी टू मदरबोर्ड? क्या हार्ड डिस्क मदरबोर्ड से कनेक्टेड होती है? यस। रैम, रोम, जितनी भी मेमोरी है वो सब मदरबोर्ड से ही कनेक्टेड होती है, है ना, जिसे पीसीबी बोलते हैं, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, मदरबोर्ड। तो ऐसी कौन सी केबल है जो हार्ड डिस्क को मदरबोर्ड से कनेक्ट करती है? कौन सी केबल हार्ड डिस्क ड्राइव यानी एचडीडी को मदरबोर्ड से जोड़ती है? HDMI cable, DVI cable, Ethernet cable, SATA cable, या आता है बताएंगे नहीं। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? अगर पता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। कैसा लगा आपको आज का सेशन? पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ अगर कंप्यूटर को बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हैं, टॉपिक वाइज पढ़ना चाहते हैं, तो जुड़ जाइएगा इस कोर्स से। SSC CGL CHSL 2024 latest exam pattern पर based, validity 12 months, concept MCQ PDF और मॉक टेस्ट के साथ। ज्वाइन करने के लिए Arora Educator एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिएगा गूगल प्ले स्टोर या आईओएस स्टोर की मदद से, फिर आप कनेक्ट हो जाएंगे। कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं हमसे, डायरेक्टली WhatsApp कर दीजिएगा दिए गए नंबर पे। सेशन में कोई डाउट है तो कमेंट करके बता सकते हैं। उम्मीद है कि ये सेशन आपको काफी पसंद आया होगा और काफी चीजें आपने सीखी होंगी। That's all for today guys, बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट बेस्ट 40 क्वेश्चंस के साथ। Till then, bye bye and take care. Thank you very much guys.